असलाम अलेकूम रह्मेतुल्ला बरकातु आज हम गर्मियों में अकसर बनाए जाने वाला साबुदाना बटेटा वेफर्स बनाएंगे तो इसके लिए मैंने पाव किलो साबुदाने रात को भीगते रख दिये थे यह पानी इसको धो के तो टाइम वाश करके अच्छी तरह इसको इतने लेवल इसके लेवल में ही इतना पानी डाल के इसको भीगते रखाता तो सुबा तक यह ऐसे हो गए एकदम अच्छे खुले-खुले हो गए और साइज में भी बढ़ गए और अच्छे भीग गए ऐसा प्रेस करो तो फूट जा रहे ऐसे हो गए इसे के साथ हम हमने यह चार आलू भी मीडियम साइज के चार आलू मैंने बॉल करके रखे हैं यह मैं इसमें खिसूंगी और आपको बताऊंगी साथ ही में साइमन टेनिसली हमने यहां पे दो बड़े ग्लास पानी गरम करने रखा हुआ है तो उसमें अभी हम सबसे पहला नमक डाल दूं ऑर ऐं चम्मोर्ण जितना जीरा भी में डाल दूंगी और यह तीन दीक सब्सक्रास है इसको अब पीस के भी क्लेन सकते Congrats हम इसके ऐसे मिडियम साइज के बीच में से शीट करें तुकुर्ड बना के बीच में से ऐसे स्लिक्ड करेंगे और इसको तिन पीस में स्लिक यह मैं तरही के से ई और इसे कालेंगे और बॉइल होने के बाद हम साभू डाल इसमें पताशन से अभी अब आपको बॉइल होने के बाद बतातें नेक्स्ट किन यह पानी अच्छा पक रहा है भी आंप a सूर से काट के तोने हम आप पलते मीर्च हम अप Dalai में पानी अच्छा गरम हो चुका है तो हम यह साबुदाना इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह पकाएंगे लेकिन कंटिन्यूस इसको हिलाते रहेंगे हो वरना यह नीचे चिपक जाएगा इसको तब तक पकाना है जब तक इसे पकाना है घट होने के बाद यह पूरा काच की तरह ट्रांस्पेरेंट हो जाएगा जब यह ट्रांस्पेरेंट हो जाएगा तो इसका मतलब यह हमारा पक चुका ह इसे हम पांच मिनित इसी तरह पका के हिलाते वे चलाते वे पकाएंगे यह साथ मिनित तक हमने इसको कंटीनियूस चलाया है और दो गलास पानी डालके इसे पकाया है यह देखो यह इतना ठीक हो गया और सारे साबुदानी के दानी जो है वो ट्रांस्पेरेंट हो गये यह देखो यह ऐसा खड़ा हो जाएगा यह इसकी पैचाने के हमारा यह साबुदाना बरो बरे जब यह स्पाटूला ऐसा खड़ा हो जाए इसका मतलब यह परफेक्ट हो ग हमने मैश कर दिया है और इसमें अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे मिक्स करके इसे थंडा होने देंगे इसको मिला लेंगे अच्छी तरह और इसको थंडा होने देते हैं पूरा एक जान करके मिला लेंगे और फिर साचे में इस तरीके के साचे में डालके हम इसमें ये वाली स्टार नोजल वाली प्लेट लगाकर इस साचे में डालके इस तरीके से डालके हम इसके वेफर्स बनाएंगे प्लास्टिक बिचा कर इसे सुखाएंगे वेफर्स बनाएंगे, प्लास्टिक पर डालेंगे और इसे सुखाएंगे, तो अभी हम पहले इसको अच्छी तरह और मिक्स कर लेते हैं, फिर आपको नेक्स बताते हैं, इसको अभी हमने ये साचे को अंदर से, बाहर से अच्छी तरह तेल लगा दिया है, इसको भी तेल भर के आपको बताते हैं, चाभुदान वेफर्स बनाना बताते हैं, ये हमने स्पैटूला से अंदर अच्छा दबा दबा के इसको अभी भर दिया है, अब हम इसको बन कर देंगे, इस तरीके से, और चक्री दाल के आपको बताते हैं, अच्छी तरह इसको पैक कर देंगे, यह अभी हम इसको इस तरीके से लंबे लंबे शेप में यह वेफर्स दालना शुरू करेंगे आप कोई में शेप दे सकते हैं हम यह शेप दे रहे हैं आप राव बनाव में तो चक्री हो जाएगी साबुदाना चक्री इसको दो तीन दीन ऐसे ही प्लास्किक पे सुखने को रखने का चार पाज घंटे फैन के नीचे रखने के बार हम इसको दो दीन दीन धूप दिखाएंगे अच्छी तरह सुखा देंगे यह हमने थोड़े राउंड थोड़े से राउंड और थोड़े से सीधे सीधे भी डाल दी है तो आपको जैसा भी शेप चाहिए आप वह शेप से इसे बना सकते हैं यह हमने अभी सांचे से लंबे लंबे ऐसे शेप डाले हैं आप कोई भी शेप डाल सकते हो हमने थोड़े लंबे थोड़े चोटे डाले हैं और कुछ राउंड भी बनाए है और इसे प्लास्टिक पर डाल दिया है अब हम इसको चार से पाच गंटा फैन के नीचे और दो दिन धूप में रखेंगे फिर आपको बताएंगे कि सुखने के बाद कैसे बनते हैं इसमें से कुछ मेरी बेटी ने भी डाले है यह जो ऊपर वाली लाइन है यह मेरी बेटी ने थोड़ा सा डाला है और यह हमने छोटे बड़े लंबे साइज शेप के आप कोई भ हो जाएगी लंबे डाले तो वेफर्स हो जाएगे तो हम इसको अभी दो दिन सुखाएंगे चार से पांच घंटे फैन के नीचे रखने के बाद और दो दिन के बाद सुखने के बाद आपको नेक्स्ट बताते हैं यह दो दिन हमने सुखाया धूप में और यह देखे यह ऐसे लंबे लंबे इसके यह ऐसे वेफर्स बने तो आप इसको तोड़के इसके चोटे-चोटे टुकड़े भी कर सकते हैं और फ्राइ कर सकते हैं प्लस यह जो गोल्ड चक्रिया में हमने जो बनाई थी यह भी अच हमने एक पैन अल्रेडी चड़ा दिया है और इसमें अभी हम तेल दालेंगे फ्राइ करने के लिए यह गर्मियों में बहुत बनाया जाता है इसे आप बड़े बड़े तो खाते ही है बच्चों को भी दे सकते हैं इवनिंग स्नाक्स की तरह गरम करके भी इसे इवनिंग स् वीडियो अच्छी लगेगी आप हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है आपको तो प्लीज हमारे चैनल को राहत की चन को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बैल आइकन जरूर दबाईएगा भूलिएगा नहीं यहां पान में तब तक हमने ऑई गरम को छोड़ा ह कर दो कने हें यह जाल जैसे ही गरम होगा हम इसको आपको चैनल कर के बता करके बरहेंगे यह जो वी चोटे साइज मे आपको मेन चाहिए यहां तेल गरम हो रहा है जैसे घरोग अभी तो फ्लेम हाई हम बाद में चाहिए मीडियम खर देंगे हाई जया अभी हमारा अच्छी तरह गरम हो गया है तो हम अभी इसके चोटे टुकडे करके डालेंगे फ्लेम बिलकुल मीडियम पे रखा है यह ऐसे चोटे टुकडे हम इसमें डालेंगे जैसे ही यह अच्छी तरह सीख जाएंगे फ्राय हो जाएंगे यह आटोमेटिकले खुद पर खुद ऊपर आ जाएंगे यह जो लंबे-लंबे है इसको हम तोड़के चोटे टुकडे यह देखिए यह खुद पर खुद फ्राय होके ऊपर आ रहे है यह देखिए आप लंबे भी डाल सकते है पर मसला नहीं है आपको जैसे पसंदो बड़े चोटे यह देखिए यह अच्छी तरह फूल के ऊपर आ गए है यह साबुद आना बटाटा चकली वेफरस यह देखिए अब हम इसमें चकली भी डाल के बताएंगे जो चकली हमने बनाए थे ना वह भी बताएंगे आपको अब हम इसमें जो चकली बनाए थे यह भी डाल देंगे यह भी फूल के खुद बखुद उपर आ जाएंगे और यह देखिए आज मीडियम पर ही रखना है बहुत तेज आज पर नहीं इसे तरना है फिलकुन नो टु मीडियम पर रखके इसे फ्राइ करना है यह देखिए यह चक्री भी प्राय होके खुद बखुद उपर आ गई है इसे भी हम निकाल देंगे यह अच्छी तरह फूल गई है इसे भी हम निकालेंगे और डिश आउट करके आपको दिखाते हैं साबुदानब बटाटर वेफर्स बनके तयार है आप इसे हमारे मैथड से बना के देखिए इन्शाललह यह बहुत अच्छे बनेंगे और आपके बच्चों को और आपके घर में सभी को पसंद आएंगे आपको भी पसंद आएंगे अगर आप हमारी वीडियो से कुछ सीखते हैं आपको कुछ सीखने मिलता है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज हमें सपोर्ट कीजिए रहत कीचन हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बाजू में बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कीजिए हमें सपोर्ट कीजिए हमसे जुड़े रहे और अपने एक्सपीरियंस हमसे शेर कीजिए अपने फीडबाक दीजिए अल्ला आफिस